आज तक उनका ज़िक्र नहीं होता। इतिहास में चितपावन ब्राह्मणों पे हुए नरसंहार को भुला दिया गया है महाराष्ट्र के। मैं जस्टिफाई को नहीं कर रहा, मैं फैक्ट बता रहा हूँ।
नाथूराम गोडसे को। हाँ ये वो चितपवन ब्राह्मण सिर्फ़ थे जिनको पकड़ा गया था जिनके जिनके उस संगठन से जिसका नाम मैं लेना नहीं
अमीश जी,
सारे थे।
चाहता।
अंबेडकर जी से पूरी डिबेट शुरू हुई। कल वाल्मीकि जयंती थी, कल मेरा जन्म दिवस भी था, वाल्मीकि जयंती भी थी, पसमानदा का जन्म दिवस भी था। आपको पता है राहुल गांधी जब इन आ, कुछ लोगों से मिले तो ये है तस्वीर, जूम कीजिए कैमरामैन, ना देखो, ये आंबेडकर जी की तस्वीर को जमीन पर रखा है पैरों तले। ये आंबेडकर जी के सम्मान की बात करें जिन्होंने दो बार चुनाव हराया है, जिन्होंने भारत रत्न देने में विलंब किया, जिन्होंने कुमारी शैलजा का अपमान किया, और कल वाल्मीकि जयंती के दिन पर national OBC chairperson of Congress mister Ajay Yadav ने इस्तीफा दिया, यह कहते हुए कि दलितों का और ओबीसी का अपमान होता है। सीताराम केसरी की धोती फाड़ने वाले अब आंबेडकर पे बोल रहे हैं, जो आरक्षण के खिलाफ 1961 में, 1980 में, 1990 में लेटर लिख लिख के कहते हैं कि बुद्धों को आरक्षण मिलता है, वो बोल रहे हैं। और लेफ्ट ने आंबेडकर जी के बारे में क्या लिखा है, एक बार जाकर कम्युनिस्ट पार्टी का लेटर पढ़िए आंबेडकर जी के खिलाफ।
ठीक है।
आंबेडकर जी हराना चाहते थे लेफ्ट पार्टी को, आज विडंबना देखे कि लेफ्ट भी जय भीम जय भीम कर रही है, तो यह आंबेडकर जी की जीत है।
ओके मृत्युंजय, पॉइंट ये है कि ये जो तस्वीर दिखाई है तस्वीर सार्वजनिक है और बहुत वायरल है, जिसके अंदर अंबेडकर जी की तस्वीर ज़मीन पे पड़ी है पैरों के पास। क्या आपको लगता है वो जायज़ है?
बहुत सारा तस्वीर अभी हम दिखाना शुरू करेंगे तो वो टैबलेट लेकर निकल जाएँगे बाहर।
नहीं दिखाइए, नहीं दिखाइए ना, दिखाइए।
ये टैबलेट में रख रख के लाते हैं, तस्वीर दिखाते हैं। सुनिए
एक शहजाद, अपने
हमारे टैबलेट से
सुनिए सुनिए सुनिए
टाइम अपने टाइम
इनको क्या परेशानी है भाई?
सुनिए सुनिए। 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, ये अंबेडकर पर ज्ञान देंगे।
अच्छा। ना ना आप देंगे।
दलित विरोधी बीजेपी का चरित्र रहा है और ये ज्ञान दे रहे हैं अंबेडकर पर।
ओ अच्छा।
एक बार कम से कम सोच लिया कीजिए कुछ बोलने के पहले।
अच्छा।
ये दलितों का अपमान करने वाले लोग, दलितों पर अत्याचार करने वाले लोग, ये कम से कम अंबेडकर जी पर कम ही बोले तो अच्छा रहेगा।
शहजाद आप मेरी तरफ़ देखिए, उनको बोलने दीजिए।
अभी ये बोल रहे थे वाल्मीकि जी का जन्मदिन था तो इनका भी जन्मदिन था, तो वाल्मीकि जी का जब 2 अक्टूबर को जितना लोग जन्म लिए सब कहेंगे गांधी जी का जन्मदिन था तो मेरा भी जन्मदिन था।
ना मैंने ये नहीं कहा।
ये सब कोई विषय है भाई डिबेट का? सवाल है कि हम लोग गलत जगह पर, हम लोग हम लोग गलत, सुन लीजिए ना भाई, हाँ भाई सुन लीजिए ना तब, अरे आपका तो सौभाग्य होगा लालू जी के जन्मदिन के दिन होगा तो।
तो, तो क्या लालू जी के जन्म दिवस पर मेरा जन्मदिन होगा तो मुझे तो शर्म आएगी भाई। लालू जी के जन्म दिवस पर मेरा जन्मदिन होगा तो मुझे शर्म आएगी, बहुत शर्म आएगी।
लालू जी गरीबों के मसीहा। देखिए अश्वनी जी ने, अश्वनी जी ने सुनिए,
ओ और वाल्मीकि जी क्या है? और वाल्मीकि जी क्या है?
अब ठीक है, आप उनके बारी है, उनको तीस सेकंड दीजिए।
अश्वनी जी ने, अश्वनी जी ने गलत तथ्यों को, गलत फैक्ट को रख करके विषय को, इस डिबेट को गलत दिशा में डाइवर्ट कर दिया।
ओ।
मेरा सवाल शहजाद सर से है कि सर जो बदरुद्दीन साहब ने ये बोला है कि जो पार्लियामेंट और एयरपोर्ट waqf board की प्रॉपर्टी पर बना है तो बना है तो ठीक है, बट उसको उनके पास वो डॉक्यूमेंट्स है, डॉक्यूमेंट्स प्रूव करने की जरूरत है, ना कि इस पर राजनीति करने की।
जी।
इस पर राजनीति क्यों कर रही है बीजेपी पार्टी, जबकि ये बोलना चाहिए कि उसके पास डॉक्यूमेंट्स है तो डॉक्यूमेंट्स दिखाए और अपनी प्रॉपर्टी ले ले।
अच्छा, मतलब संसद ले ले आप कह रहे हैं, पर प्रॉपर्टी संसद ही है ना।
नहीं सर, नहीं सर, प्रॉपर्टी पर दावा, प्रॉपर्टी पर दावा है, अगर सर प्रूफ होता है।
अगर तो मतलब आ, आ, क्या अगर अगर देखिए एक एक, एक सेकंड, सवाल क्योंकि शहजाद से आया इसलिए, और 20 सेकंड में शहजाद जवाब,
स्पेसिफिक इसका स्पेसिफिक जवाब, इसका स्पेसिफिक जवाब बीस।
बे, बेटा ऐसा है कि जब ये सेंट्रल विस्टा और नई पार्लियामेंट बन रही थी तो आपको पता होगा बहुत सारे पिटीशन लगाए थे कई लोगों ने। इसमें से एक पिटीशन ये भी थी कि ये वक्फ की लैंड पे बन रहा है। तो हाईकोर्ट ने बोला कागज़ दिखाओ। कागज़ दिखाया तो पार्लियामेंट के इर्द गिर्द की ज़मीन, पार्लियामेंट वाली ज़मीन नहीं, उसमें छह प्रॉपर्टी निकली जिसमें एक सुनहरी मस्जिद एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उन्होंने बोला पर इस पे तो गवर्नमेंट कुछ कर नहीं रही है, तो इसके लेकर आप पार्लियामेंट पे दावा कैसे कर सकते हैं? तो उन्होंने बोला हाँ ये तो बात सही है, चलो निकल लेते हैं। और पिटीशन भाई एक सेकंड, तो मेरा ये कहना है हम टैबलेट लेकर इसलिए घूमते हैं क्योंकि हम आधुनिक युग के हैं, लालटेन लेकर घूमे क्या?
लालटेन तो प्रकाश फैलाता है, लालटेन तो प्रकाश फैलाता है।
लालटेन लेकर घूमे क्या? टैबलेट में फैक्ट होता है, लालटेन में इनका टिमटिमा रहा है सर,
सर दिल्ली
और ये
इनका
में दिल्ली में
टैबलेट जो है, ये
टिमटिमाटे बज बुझ जाइए, बुझ जाएगा।
सर दिल्ली में दिल्ली में
टैबलेट में बहुत ऐसा ज्ञान
अरे गरीबों,
लाल
है।
आप गरीब एलईडी इस्तेमाल कर, आप देखे ही नहीं ना,
दिल्ली में लालटेन की बात मत करिएगा, दिल्ली में लालटेन की बात मत करिएगा, यहाँ पोल्यूशन बहुत है और लालटेन केरोसिन से चलता है, पोल्यूशन करेगा। जी जी
लालटेन तो अंधेरे में प्रकाश
अरे अमित जी,
जी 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 सवाल सवाल
फैलाता है, गरीबों का
आप तो दिया बुझाते
क्या है?
आन बान
ओके, क्या
हैं।
शान।
सवाल है? एक सेकेंड, लालटेन लालटेन और टैबलेट के युग से बाहर आते हैं अभी।
सर मेरा क्वेश्चन है कि ऐसे तो बीजेपी को हिंदू की पार्टी बोली जाती है। सर तेरह साल में ऐसा क्या हुआ है कि waqf board का जो ज़मीन है वो दुगनी हो गई है?
ओके, ये दुगनी हो गई है जमीन। एक अश्विनी अश्विनी उपाध्याय, ये तो सरकार तो ग्यारह दस ग्यारह साल से बीजेपी की है, वक्फ की जमीन कैसे बढ़ गई है, ये
हाँ हाँ ये बताइए,
हाँ नहीं
ये खुद मना कर रहे हैं।
सवाल है।
नहीं, मैं कारण बता देता, मैं कारण बता देता हूँ।
ये बहुत बड़ा सवाल है भाई।
ठीक है, let him speak.
हाँ, उन्नीस सौ चौवन में जो नेहरू जी ने कानून बनाया था वो उतना खतरनाक नहीं था।
तेरह साल वाला बोलिए ना भाई,
अरे सुन तो लीजिए भैया, उसके बाद इंदिरा जी ने मजबूत किया, फिर राजीव गांधी ने मजबूत किया।
भाई वो भी वकील साहब ही हैं।
जो सबसे खतरनाक बना उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ पंचानवे में बना।
95
तो पंचानवे के बाद जमीनें तेजी के साथ एक लैंड मतलब उन्होंने कैप्चर करना शुरू कर दिया।
वाजपेयी की, वाजपेयी साहब की सरकार रही।
और, और सबसे ज्यादा जो खतरनाक बना 2013 में बना। तो जहां उंगली रखे वही हो गई। तो हो गया कि झरने, नदियां, पहाड़, हाईवे की जमीन, रेलवे की जमीन, एक्सप्रेसवे की जमीन, जहां मन किया, और अमीरों को नोटिस भेज भेज के एक्सटॉर्शन करना शुरू किया।
ऐसे नहीं है, ऐसे थोड़ा ना उंगली रख दी तो ज़मीन हो गई हमारी।
अब मैं आता हूं विषय पे।
हाँ इतना देर भूमिका बोल रहे थे,
बड़ी सीधी सी बात है, संविधान का मतलब होता है संविधान। सारे लोग हिंदी हैं, जानते हैं, तिवारी जी भी हिंदी, हिंदी पढ़े लिखे हैं, इनको पता।
ओरिजिनल हिंदी है, आप अधूरा ज्ञान हम नहीं देते हैं।
हाँ, तो और
डीएमके वालों को मत बताना,
हाँ बोलिए।
अगर मजहब के आधार पे अलग-अलग कानून होता है उसको कहते हैं बहुविधान।
डीएमके वाले गाली दे रहे हैं।
भारत में बहुविधान खत्म होना चाहिए।
सवाल ये है कि waqf board को लेके पहले भी संशोधन किए जा चुके हैं, लेकिन इस बार जब मोदी सरकार waqf board को लेके संशोधन कर रही है तो आप उसके खिलाफ क्यों बात कर रहे हैं?
जी।
अभी इन्होंने बताया कि भारत सरकार ने 2013 में बड़ा खतरनाक कानून लेकर आई, उसके बाद से कन्वर्जन शुरू हो गया, एक्सटॉर्शन शुरू हो गया, सारी चीजें उसके बाद शुरू हुई। 2014 में मोदी सरकार आ गई, वाह वाह, यानी जितना अवैध कब्जा किया waqf board ने वो मोदी सरकार में किया। क्या कमाल है अश्वनी जी।
उन्नीस सौ पंचानवे के बाद से, उन्नीस सौ पंचानवे के बाद से 2013 में भी अमेंडमेंट हुआ।
आप नहीं नहीं सुन लीजिए, नहीं नहीं आपने 2013 बोला, ऑन रिकॉर्ड बोला आपने, नहीं नहीं हाँ उस अमेंडमेंट में। और दूसरी बात बहन मैं आपको बता रहा हूं, अमेंडमेंट आना कोई बुरी बात नहीं है। अभी शहजाद ने एक बात कही थी, बहुत अच्छी बात कही कि वक्फ प्रॉपर्टीज वो कुछ गुंडों ने कब्जा किया हुआ है और उसका जो पैसा है वो गरीबों तक नहीं जा रहा। मैं मानता हूं कि कुछ कटमुल्लाओं ने कब्जा किया है, एक्सेप्ट करता हूं, लेकिन उसमें अगर तरमीम करना है, उसमें अमेंडमेंट करना है और मुसलमानों की भलाई के लिए अमेंडमेंट करना है, तो उसमें कलेक्टर को क्यों इंक्लूड कर रहे हैं आप?
क्यों?
क्यों नहीं, क्यों कर रहे हैं, क्यों, कौन होता है?
बाकी के लिए कलेक्टर, हिंदू
नहीं सुन लीजिए,
मैं जवाब
के लिए
आप सुन लीजिए,
नहीं पर क्यों नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं कलेक्टर
कलेक्टर, जैन बौद्ध सिख के
नहीं अब मैं बता रहा हूं,
इंक्लूड होना चाहिए?
लिए, ईसाई भाई सबके लिए कलेक्टर, इनके
अगर अगर सुन लीजिए, सुन लीजिए,
नहीं पर अगर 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 इनकी ज़मीन पे कोई कब्जा होता है तो कलेक्टर ही तो डिसाइड करेगा ना।
इनको कलेक्टर नहीं चाहिए।
नहीं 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 नहीं
अग्रवाल धर्मशाला पे मैं जाके बोलूं मेरे पिताजी ने दान किया हनुमान मंदिर बनाने के लिए, तो मेरा और अग्रवाल जी का धर्म मुकदमा कोर्ट में चलेगा। और सादाब जाके जाके कोई चौहान जाके बोलेगा तो मुकदमा कोर्ट में चलेगा, अगर सादाब जाके बोलेगा तो वक्फ ट्रिब्यूनल में चला जाएगा। ये दिक्कत है।
नहीं, अभी इनको एक खूबसूरती बता दूं, शादाब चौहान जाके बोलेगा तो भी वक्फ ट्रिब्यूनल में चलेगा। आपने कहा ना चौहान बोलेगा तो अदालत में चलेगा, कलेक्टर के यहाँ चलेगा, शादाब बोलेगा, शादाब चौहान बोलेगा तो भी वक्फ ट्रिब्यूनल में चलेगा, आप चिंता ना कीजिए। दूसरी बात, टेन सेकंड, वक्फ के इशू पर आपने बहुत अच्छी डायलॉग डिलीवरी की, वहां पूरी दुनिया का एग्जाम्पल दे रहे हैं। आप भारत की बात कीजिए, अगर वाकई में आपको चिंता है कि वक्फ पे गलत संपत्ति है, आप उन पॉइंट्स को रेज करिए कि ये संपत्ति वक्फ की नहीं थी। और मैं चुनौती देता हूं अश्वनी जी आपको, आप नहीं, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, आप देश के बड़े वकील हैं, मैं आपको चुनौती देता हूं कि वक्फ पे खुली पब्लिक डिबेट की मैं आपको चुनौती देता हूं न्यूज़ एटीन के कार्यक्रम से।
आपको मजहबी ट्रिब्यूनल क्यों चाहिए?
बस साबित करके दिखाऊंगा कि वक्फ की संपत्तियों पर किस प्रकार से अवैध कब्जा सरकार के लोगों ने भी किया, दूसरे लोगों ने भी किया, और आपकी मंशा भी यही है कि मुसलमानों की संपत्ति पर आप कब्जा करें, आप पीछे छूट गए, आपका हिस्सा नहीं मिला।
अरे संविधान में वक्फ लिखा कहां है, मुझे दिखाओ। संविधान में वक्फ कहां लिखा, दिखाओ दिखाओ, मैं challenge करता हूं।
संविधान में joint joint Hindu family tax rebate का लिखा है, क्यों?
संविधान में वक्फ कहां लिखा हुआ है आप दिखाओ।
आर्टिकल 14 को वायलेट करता नहीं, आर्टिकल 14 को वायलेट करता नहीं सर, मैं तो कह रहा हूं आर्टि, आर्टि, are, आर्टिकल फोर, आर्टि, नहीं लगता नहीं, लगता नहीं, आप बताइए, आप बताइए, joint Hindu family tax rebate
मैं तो कह रहा हूं चैलेंज करो उसको। हमने जैसे वक्फ चैलेंज किया, आप चैलेंज करो। अरे आपको लगता है चैलेंज करो ना, हमने चैलेंज किया हुआ है। इस भारत के संविधान में वक्फ कहीं लिखा ही नहीं है। W A Q F,
नहीं अच्छा एक सेकेंड एक सेकेंड।
joint, मैं तो चुनौती दे रहा हूं आपको।
W W A Q F नाम का शब्द इस भारत के संविधान में है ही नहीं।
आ,
अच्छा ए, ए, अच्छा क्या क्या भारतीय एक सेकेंड क्योंकि बार बार संविधान के दायरे की बात हो रही है क्या भारतीय संविधान में वक्फ का ज़िक्र है?
डब्ल्यू ए क्यू एफ कहीं है ही नहीं है। डब्ल्यू ए क्यू एफ कहीं लिखा है? ये
एक एक
देखिए,
पकड़ लो, दिखाओ मुझे, लो
एक
अब मैं हाँ बताता हूं, इसमें ही आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक है।
खोलो दिखाओ क्या लिखा है उसमें। वक्फ लिखा हुआ है।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, आर्टिकल 25 से 28 तो जितना भी है उसमें रिलीजन और उनकी, सुन लीजिए, नाम वक्फ हो जाने से
अब बोले दीजिए दस सेकेंड। वक्फ लिखा हुआ कि नहीं लिखा हुआ?
अरे ये जमीन का मामला है, ये रिलीजन का मामला नहीं है, ये जमीन का मामला है।
वर्ड रुक, पूरी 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 बात, पूरी बात नहीं नहीं नहीं, जमीन का नहीं है, दान का है, नहीं दान का मामला है, ये दान की हुई जमीन है, ये मुसलमानों की जमीन है, ये मुसलमानों की जमीन है, ये मुसलमानों की जमीन है।
और जमीन ना ज, तो हाँ बहुत सही, यही मैं चाह रहा था। हाँ अब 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 इन्होंने सही कहा, इन्होंने इन्होंने सही कहा, ये दान का।
और आप joint Hindu family tax rebate में बोलिए, joint Hindu family tax rebate, एक वर्ड बोल दीजिए, जॉइंट हिंदू फैमिली टैक्स।
अरे सुन तो लो, इन्होंने सही, इन्होंने सही कहा, ये वक्फ का मामला नहीं दान का मामला है। तो दान के लिए संविधान कहता है यूनिफॉर्म चैरिटी कोड होना चाहिए, यूनिफॉर्म इंडाउमेंट
पॉइंट
हाँ ठीक है, ठीक है, से ठीक है, अब ठीक है,
कोड होना चाहिए, सबके लिए एक होना चाहिए, मजहब के आधार पर अलग अलग नहीं होना चाहिए।
अभी आपने बोला, सुन लीजिए, पूरा सुनिए, कि ये रिलीजियस चीज में इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए, ये हमारी आज़ादी है, धर्म के आधार आज़ादी है हमारी संविधान में।
हमारे धर्म के हिसाब से, मुस्लिम धर्म के हिसाब से शरिया कानून लागू होता है, जिसका मतलब कि अगर अमीश चोरी करते हैं तो कानून का सजा अलग है और हमारे लिए सजा अलग है, हमारे हाथ काटने की। वहां पर धार्मिक इंटरफेरेंस करते हुए अमीश और मेरी सजा एक होनी चाहिए, यूनिफॉर्म क्रिमिनल कोड जरूर चाहिए पर यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं चाहिए, और वक्फ के लिए हमारा स्पेशल लॉ हो। ये दोहरे मापदंड लाते कहां से आप?
हाँ मैं बता रहा हूँ अभी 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 सुनिए, जवाब तो सुन लो शादाब।
ये दोहरे मापदंड लाते इतना ही, इसीलिए मैं कहता हूं, सुनो, आखिरी लाइन तो, आखिरी लाइन तो बोलने दो।
ओके शदाब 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 शदाब,
इसीलिए मैं कहता हूं इनका नाम शादाब चौहान है, पर शादाब का असर ज्यादा है, चौहान का असर जो है वो कम होते होते खत्म हो चुका है।
सुनिए, ना चौहान का असर कम है ना शादाब का असर कम है, पर लेकिन एक चीज सुन लीजिए, इन्होंने कहा कि आप चोरी में नहीं क्रिमिनल में क्यों नहीं जाते। अब अब हाँ नहीं बिल्कुल इसमें कोई
आप भी तो राम जी के वंशज है ना?
बोलो जय श्री राम।
आ, नहीं नहीं आप नहीं क्या बोलना है आप डिसाइड क्यों कर रहे हैं? नहीं आप ये आप भग, नहीं आप भगवान मानते हैं, आप फर्क इतना, आप भगवान मानते हैं, मैं उनको अपने परिवार का अपना पूर्वज मानता हूं।
अरे पूरी दुनिया भगवान मानती है।
तो ये नहीं नहीं, नहीं मैं नहीं मानता ना, मैं उनको परिवार का हिस्सा मानता हूं।
अरे
नहीं नहीं, इन्होंने कहा कि आप क्रिमिनल में नहीं मानते हैं, वैसे waqf board और शरिया की बात करते हैं। अभी आधा मान रहे हैं तो इतनी परेशानी है, मैं तो क्रिमिनल में मानने थे, कल को सरकार, पूरी बात पूरी बात सुन
आप सहूलियत से आधा मान रहे हैं।
ए ए
लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए।
हाँ।
कल को अगर मोदी सरकार कानून लेकर के आती है, अरे मैं पूरी बात सुन लो, अगर मोदी सरकार कहा बिल्कुल कहाँ है हलाला है ही नहीं, हलाला
अच्छा, चार शादी बंद होनी चाहिए, हलाला बंद होना चाहिए, मुता बंद होना चाहिए,
चलिए, विषय विषय हो रहा है,
हलाला कुछ होता ही नहीं है, हलाला कुछ होता ही नहीं है,
मुता बंद होना चाहिए, वीसीआर बंद होना चाहिए,
विषय अलग हो रहा है, लेकिन आखिरी आखिरी दौर है, आखिरी
कुछ होता ही, जो चीज कुछ नहीं होती।
तहर्रुश बंद होना चाहिए।
दौर है, आखिरी दौर है। मृत्युंजय तिवारी, महाराष्ट्र में क्या होने वाला है?
बीजेपी का खेल खत्म महाराष्ट्र में, इसलिए कि बीजेपी का जो डिजाइन है वो महाराष्ट्र में आपस में ही दोनों लड़ रहे हैं, सब एनडीए में जो शामिल दल हैं, और ये जो धर्म के नाम पर ही खेती कर रहे हैं राजनीति की।
क्यों? अच्छा, और इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक है?
जी, इंडिया तो जीतेगा, महाराष्ट्र जीतेगा और झारखंड भी जीतेगा।
इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक है? अच्छा अच्छा, और अच्छा, एक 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 एक, एक बिल्कुल झारखंड भी जीतेगा, आपकी आपको शुभकामनाएं उसके लिए। मैं प्रश्न प्रश्न पूछ रहा हूं, आपका सीएम कैंडिडेट कौन है महाराष्ट्र में इंडिया अलायंस का?
हमारा सीएम कैंडिडेट, हमारा सीएम कैंडिडेट जो भी होगा इंडिया गठबंधन के सभी दल मिलकर के तय कर लेंगे,
उद्धव ठाकरे? नहीं, पर उद्धव
तय कर लेंगे।
वहां कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है।
ठाकरे ने खुद ही तय कर लिया कि वो कैंडिडेट है।
लेकिन
नहीं नहीं, देखिए, चुनाव में जो भी जीते हारे, लेकिन एक जो बुरी बात हो रही है उस मुल्क के अंदर, जो बहराइच में आप सबने देखा किस तरीके से धार्मिक जुलूसों को लेकर के दो समुदाय आपस में भिड़ रहे हैं, फिर वो उतरौला, बलरामपुर, श्रावस्ती, हर जगह पे यात्राएं निकल रही हैं, गिरिराज सिंह भी कूद पड़े।
बताइए विवेक जी,
तो
जिन्होंने गोली मारी उनको फांसी होनी चाहिए कि नहीं?
जिन्होंने उस बच्चे को उकसा करके छत पे चढ़ाया उनको गोली मारो।
और जिन्होंने गोली मारा,
वो कौन लोग थे?
उनको गोली क्यों
जिन्होंने गोली मारा,
वो कौन यात्रा चला रहे थे?
मारो?
उस छोटे से बच्चे को भड़का करके, एक्साइट करके, इंस्टिगेट करके किसी के घर में
जिन्होंने गोली मारा उनको फांसी नहीं होनी चाहिए।
ये क्या बोले जा रहे हैं?
घुसा देना, ये यही चीज होती है ना।
एक सेकंड, एक एक वैसे मैं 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 हाँ दस सेकंड में मैं व्यक्तिगत रूप से विवेक जी मेरे अच्छे मित्र हैं, ये मैं बता दूं आपको, मैं बहुत सम्मान करता हूं क्योंकि ये असलियत में उदारवादी प्रोग्रेसिव है, जिसको बोलते हैं लिबरल प्रोग्रेसिव।
ठीक है ठीक है, ओके शहजाद, आखिरी दौर है, आखिरी राउंड है।
लिबरल प्रोग्रेसिव वो कहता है कि चाहे आप जितना भी किसी को उकसाओ, reaction should not be violence. आज यहां पर क्या बोले, डीजे म्यूजिक बजा दिया, मस्जिद के सामने यात्रा निकल गई, तो उसका मतलब गोली, गुस्ताखे मस्जिद की एक ही सजा गोली से उड़ा दो, गुस्ताखे डीजे का एक ही सजा गोली से उड़ा दो, गुस्ताखे हरा झंडा हटाने का एक ही सजा गोली से हटा दो।
अरे बाबा, वो सिर्फ बोलने का एक तरीका था।
और महाराष्ट्र का सवाल क्योंकि आपने पूछा है, ये होने वाला है।
क्या है ये?
जलेबी बाई,
मृत्युंजय जी बगल में क्या है ये?
टे, टेब, टेबलेट रख के बोलिए।
जलेबी आई। अब जलेबी से तो समझ गए होंगे, हरियाणा में यही बोलते थे, हरियाणा में चिल्ला चिल्ला के।
अरे जिलेबी इनको खिलाएँगे, इनको जिलेबी खिलाएँगे, आपको जिलेबी खिलाएँगे।
अच्छा इनके दामाद जी हरियाणा में हार गए, दामाद जी हरियाणा में हार गए,
चलिए अभी आप दोनों से निवेदन
नहीं नहीं, इनको
आरजेडी के
है, हमारे
इनको पानी
दामाद हरियाणा में
यहाँ युवा मित्रों को
फल के
हार गए।
जलेबी खिलाइए, इन्हें।
साथ जिलेबी।